आत्मी स्रुता जाय मनोक्रांदी कौसिक एक तपस्वी को ना उन्ही तपस्या गरती थी तपकोई बलबाट उन्मा सिद्धी रशक्ती पलाई सके को थी एक दिन उनको टावको माथी योडि बगुली ले बिस्ठा गर छे रीसले कौसिक केसे माथी हेर चन रबगुली भस्म भायर तल जार छे तियो दिन मा कौसिकलाई पिडावायो किनकी उनको रीस को कारण योड़ा निर्दोस बगुली को मर्तिवाल। तियो दिन उनी विच्छाटन गरन जादर योटी आईमाई ले उनलाई कुराईन। तियरी लाम कुराई सके पचे उनलाई रीसूठी। देखिनस के क्या हो मतपस्वी मलाई विच्छाटन किन धिल गरीस। योगुलाई सुने र ग्रश्ती आईमाई ले बंचिन ब्रामन तपाईलाई कुराई रहदा तेतें जालनाई मेरा पति देव आउनु भाय। र उनको स्यावामाई लागी पची एक चिन बिलम्बाभाय को हो। र मलाई यस्तोरे रीस पने न देखाऊन होस् भ्रामन किनकी मा बगुली होई न कि तपाईको रीसले मबासमा हो। ब्रामन चल्यास सब्विम जेजस्त हों चे, बगुलीलाइ मारे को कसरी थावायो इनी ग्रश्त लाइ, इनी महिला लाइ, तिसपछिवनी उच्छुख हों चन्य। भद्र महिला तपहिमा यो दिभ्य द्रिष्टी काँ बड़ पलायो कि महिले योड़ा बगुली लाई भास्मगरी को कसरी धावा महिला हासिन रभनिन धार्मका धेरी बाटा चन मेरो बाटो अलग गई हजुर को बाटो अलग गई मा पनी तपस्या रत मैं चुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ और कोई पनिदाई बचाई ना, किनकी मा उनकोई लागी निसकाम कर्म, उनी बाटे नहीं प्रेवित भायरा, निसकाम कर्म गरना योग्य भागोचु, युक्रा सुनी रा तपस्वी छक्क परे, रा तपस्वी लाई महिलाले उपदेश देन जानुस, तपाई को क्रोध तपाई ब्रामन काहलावन हुन्न, तपाई अध्यत्मको लागी योग्य हुन्न, किनकी सास्त्रमा वनिकोच, युक्रोध मोहव तेजती, तम देवा ब्रामनम बिधु, काम क्रोध हु वसव यश्यतम, देवा ब्रामनम बिधु, जसले काम मोह क्रोध लाई वस्मा राखन स तेसलाई ब्रामन बनी दैना। यदि ब्रामन हुनुछ बने यो काम लाई, यो मोह लाई, यो क्रोध लाई बसमा राखन सिका रहा येसको लागी तपस्याले मात्रे पोग दैना। तपस्वी तेसको लागी ज्ञान चाहिएंच। रह यो ज्यान मिठिला नगरमा एक जाना धार्मा व्याद छन उनका गयर सिक्म। महिला को कुराले तपस्वी लाई बिज्श उनी सरासर धार्मा व्याद को खोजमा मिठिला नगरी पुग छन। मिठिला नगरी पुगे रह उनले मुक्ता आत्मा लाई खोच्छन। रह अध्भूत कुरा ते मुक्ता आत्मा ते मासु काटे रह बिचीरे को अबस्थामा पाई। रह उनलाई शांका पनी लागयो मासु काटे रह बिचने मान छे कसरी धार्मा पुरुष हुना सक्छा। कसरी मुक्ता आत्मा हुना सक्छा। उजानाई खोजे को बेला त्यू धार्मा ब्याद ले बलाउँ छे ब्रामन तपस्वी आउनुस अजूर त्यां देखुन लुए ब्रामन हुँ बनेर, मही तपस्वी हुँ बनेर यसे कारण उनी कन्वेंस्ट भाय, उनी तपस्वी ब्रामन को आगाडि पूगचन, तपस्वी ब्याद को आगाडि पूगचन, उरा बंचन कि यवडा महिलाले मलाई पठाकों, तपाई संग धार्म उपदेश ली नखो लागी। तसके घर मा लगेर। ब्रार्मन लाई ब्याद ले उपदेश देश देशन। योग को बारे मा ब्याख्या गर्चन। निती को बारे मा ब्याक्या गरचन, वेद्र उपनीशत को बारे मा ब्याक्या गरचन, पुरान का बारे मा ब्याक्या गरचन, सभई धार्म दर्शंद आउने। आवने काम ले मासु बेचने काम को हिसाब ले उवदिया तर attempts प्रति तर चांद में करें तेथेי का ज्यान येस तो आद्यात्मीक चरित्र कोसरी पाउनभा हजुरुली। कोहुन हजुरका गुरुू? मैं हजुरको गुरुको बाहरेमाया जानना चाहांचु। argentous त्सद्सद्सद्सद्साः कोहुन। जसली हजुरला येस तो यग्या बनाउन्मां। मा तिस गुरु को बाहरे मा सुन्द चान छो ब्यादाँ से सारे सुन्दर प्रश्ण गर्ण वा सजीलु छ इसको जवाफ आउ मा मेरा दुई गुरु लाई प्यटावन लाँ छो बंदै और को कोठा तेर लगछन ब्यादले कोठा मा यवड़ा सुन्दर शफा खात मा यवड़ा सारे बुड़िया आई माई यवड़ा सारे बुड़ो बसी रेका थी और धर्मब्याद तेहां छिरना साथ धूप चड़ों छे दीप चड़ों छे पाद्दे अर्चन लेंच भोग भेदगार छे दर्मव्याद फल्फुल चड़ों छे इनी नहीं हुन मेरा गुरु इनी नहीं हुन मेरा गुरु आमा इने नहीं हुन इनी तो तपाई का आमा रब बाबा होई नंद्र हो इनी मेरी आमा रब मेरा बाबा पनी हुँ रत इनी मेरा गुरु पनी हुँ किनकी इनी हर को सेवा इनी हर प्रतिगरने मेरो ब्यभार इनी हर को लागी मैले गरे का संपूर्ण कुरा हरो जसले मलाई याँ समपुर्याइक हो मैली निसकाम भावबाट इने हरको सेवा गर्दै आई रेकोच किनकी इने हरको सेवा गर्णु नहीं बास्तविक रूपमा मुक्तिको भाक्तिको योगको द्यानको उदेश्य पनियो किनकी सास्त्रमा बनेकोच पंचैव गुरुओ ब्रह्मन पुरुसस्य बवुक्षता पिता माताह अगनीर आत्माच गुरुष्च दुईज सत्तम अतह पांच सोडा सास्त्रले बतायका गुरुमद्दे आमार बाभापनि पर्चन र उनिहरको लागी हामी बाचनु पर्चन उनिहरलाई बहाना बनार हमरो निश्वार्थ साधना हुनु पर्च किनकी जवसमा अहंकार रहन्च तवसमा मंचे कोईली पनी मुक्त हो दैना जवसमा अहंकार रहन्च तवसमा मंचे कोईली पनी सांतर सुखी पनी रहा दैना जब सम्मा अहंकार रहां चब तब सम्मा मन्चे अध्यात्मिक बन्न पनी शक्त ही रो अहंकार बिलेगर ने शब बन्दा रामरो माध्यम बने को सेवा हो रति सेवामा पनी आफलाय जनम दिनी मरी मरी हुरकाँनी यी आमा बाबा को सेवा यो वंदा रामरो धार्मको अवशर यो वंदा रामरो अध्यात्मको अवशर और कियो न सक लए claim तेसकारन मैली इने हरको नई स्यवा गर्दा, गर्दा, गर्दा एक दिन ममा शमादी कटिए, एक दिन ममा ग्यान को विस्फोट भाई, येसको स्रय इनी हरुमा थी मैली गर्दया को स्यवा नहीं हो, अतहा सब्मन्दा ठूलो धर्मभने को स्यवा नहीं हो, तेसको परिणाम स पतंजली लेल, समाधी शम्म पुग्न, दुयोड़ा बाटोगू, जोड़दार्शंग बास गरिका चन। ती दुयोड़ा बाटवन, अव्यास रबैराक। शादक ले अव्यास जारी राकने परच। लाम हो समय स्चन। रसाथ साथ है संसार प्रती, बैराक बनी, जगाई रान परच। अव्यास तेरे किसिमका होंचन। तेस मध्ये योड़ा अव्यास कर्म योग बनी हों। कसे ले ध्यान गरलन, कसे ले अठी योग गरलन, कसे ले कुंडलीनी योग गरलन। बिविन्न किसिम का मार्ग चन। देरे किसिम का बाटा हरु चन। जत्ती बाटु भापनी पुग्ने ठाओं योटै कुँँच। तेसकारन पतंजलीले अभ्यास्र बैराग पाकी सके पची समाधीलाई बारंबार गटाउन सकींच बिविन्न किसिम बाटन। बितरक, विचार, आनन्द, अस्मित, रूपानुगमात, संप्रग्यात, संप्रग्यात समाधी सम्मपुग्ने इचार वडा बाटा हरु खुलस्त हुँच अभ्यास्र पैराग पाकी सके पचींच। अतहा मुक्तिको लागी बाटा हरु थुप प्रेखुलन सक्छुँच। योखुरा पतंजली बाटा प्रश्ट बहाँ। दर्मब्याद को कथा मां दर्मब्याद ले मासु बेची रहे थी। ब्यवसाय मन छेले जे गरे पनी हुँच्छ। आमी जहाँ चूं, जुन अवस्तामा चूं, ब्यवसाय ले मैं चलाय औधार्मिक्र विल्साफि सच्छ। करूप मां बाबा आमालाई नहीं पूजागर यहां नेरा स्वामे रामकृष्ण परम हमसा को प्रशंग पनी सुन्न यग्यच उनले पूजागर ने क्रम मां मां ता काली को ठाओं मां कईले काई आफनी सिर्मती मां सारदालाई पनी पूजागरे को पाईये को थियो त्यसे यहां का मांचेर ले सोदे की परम हमसाजी परले साथ सीर्मती को पूजागर नुं बाइको हो काली को ठाओं मां स्यर्मती लाई राखे रा काली को अपमान गरेको हाई नहीं और इन्हें जूदों काली को प्रसाद स्वारूपणी राम कृष्ण को मुकती धरे सहजभाए क देखीज़, तिसकारण मानव को सेवा पनी मुक्ति को मार्ग बनना सक्ष, यदि यो शेवागर ने शैली अध्यात्मिक शवने, यो निसकाम सेवा हो बने आमा बाबा या छ्वराछरी, या स्रमती सिर्मान, या अन्नी मानशेयर को निसकाम सेवागर नू जन्म जन्म को पार नकादागर ने शर्मती सिर्मती सिर्मती सिर्मता बत्यात्य आमाना सेवागर ने शाली तो तो झाल झाल